बिसमिल आरहम अरहीम, चेप्टर नमबर टू, इंट्रोड़क्शन टू बायोकेमिस्टरी, FSE पार्ट वन है, और बायोकेमिस्टरी एक्चली ब्रांच होती है, बायोजिकी डिल विद अस्टुडी ओफ केमिकल कंपॉंट्स और केमिकल कंपॉंट्स, जो भी केमिकल कंपॉं प्रोटीन आजाता है, लिपर्स आजाता है, इन ओर्गेनिक में वाटर, कर्बन डायोकसाइड, एसीड, बेसिज और सॉल्ट्स, और केमिकल रियक्शन टेक्स प्लेस विदिन अ सेल, और कोलेक्टिबली कॉल्ड मेताबोलिजम, मेताबोलिजम को हम फर्दर डिवाइड करत इनर्जी, उसके बाद इसके अंदर यह बताया जा रहा है कि कार्बन की इंपोर्टेंच क्या है, कार्बन जो है वो बेसिक अलिमेंट है, और गेनिक कंपाउंट का, कार्बन टेट्रावेलेंट है, कोबलेंट बॉन बनाता है, वन टू और मोर एटम कंप्लीट दियर शेल बाद शेरिंग लेक्टों, लाज ओर्गेनिक मोलेक्यूल्स लाइक सेललोस हो गया, फैट्स हो गया, प्रोटीन हो गया, यह जेनरली इनसल्यूबल होते हैं वाटर के अंदर, स्मॉल ओर्गेनिक मोलेक्यूल्स जो जैसे गुलुकूस, अमिनो असिट्स, फैटी असिट्स असिट्स हो एस आइधर इस सोर्स ऑफ इनर्जी और सब्यूनित टो फ़र्म मैक्रो मॉलेक्यूल्स, एटी पी क्या है, यह एक अंस्टेबल मॉलेक्यूल है, जो कि फोरन टूट के हमें इनर्जी प्रोवाइड करता है, इनसल्यूलर रस्पारिशन, तो वाटर की इंपॉर पॉर्ची के इनर्जूल एक कारी के चैनलस वाटर कारा, इनर्जान, गमस्ट खोर्ची सर्फ बॉर्रहाइड क्विक़लाशन, इनर्जान, इनर्जान, पॉर्कोर पष्पपारोर्वाची, जो एक अंचिंध की जीूलीक्य नेर्जियूल। 25 degree centigrade पे concentration of hydrogen and OH iron in pure water 10-7 mol per liter है H and OH take place in many reactions अब हम carbohydrates की देख लेते हैं कि carbohydrates का literal meaning होता है hydrated carbon chemical ही अगर हम carbohydrates को define करें तो polyhydroxy aldehydes and ketones formula है CXH2OY their general formula इनका main source है green plants तो आपको यह question आ सकता है कि carbohydrates का main source का है तो आप बता सकते हैं कि green plants they combine with protein and lipids to form glycoproteins and glycolipids और उसके बाद तीनों जो carbohydrates की types है जैसे कि monosaccharide, oligosaccharide and polysaccharide mono का मतलब होता है जिसके अंदर single sugar हो, soluble होती है आसानी से पानी के अंदर hydrolyze नहीं हो सकती triosis, tetrosis, pentosis की example है monosaccharides ring structure बनाता है water के अंदर ribos की 5 carbon ring होगी, glucose की 6 carbon ring होगी जिसे हम glucose pyranose कहेंगे और ribos की ribofuranose कहेंगे हमारे blood के अंदर 0.08 percentage glucose की amount मौझूद होती है तो यह है monosaccharide, oligosaccharide क्या होता है? यह complex sugar है, less soluble है, cannot be hydrolyzed, disaccharide और trisaccharide इसकी example है covalent bond होता है, दो monosaccharide unit के अंदर और glycosidic bond होता है maltose, sucrose, lactose यह इसकी example है और यह जो है, disaccharides है, sucrose, glucose and tructose yield करती है polysaccharide most complex होती है, insoluble होती है याद रखेगा, जो monosaccharide थी, वो soluble थी, easily oligo less soluble, polysaccharide insoluble होती है इसे हम hydrolyzed कर सकते है glycogen cellulose starch इसकी example है और यह बहुत सारे monomers बना देते हैं, जब हम इसकी glycosis करवाते हैं hydrolysis करवाते हैं, तो बहुत सारे इसके monomer unit बन जाते हैं और यह glycosidic से आपस में bond होता है, glycosidic bond carbon and oxygen bond, glycosidic bond इसके अंदर यह आपस में जुड़े होते हैं example है, starch, glycogen, cellulose, dextrin, agar, pectin, kaitin यह सारी polysaccharide की example है, अचा उसके बाद है, हमरे पस classes of polysaccharide polysaccharide को अगर हम देखे, starch यह glycogen ने cellulose है starch plants में मौझूद होता है, glycogen animals में मौझूद होता है, cellulose plant में starch को हासिल करने के लिए हम fruits, grains, seeds, tubers कित्रू हासिल कर सकते glycogen actually liver skeletal muscles में मौझूद होता है, human body के अंदर, और इसके इलावा cellulose होती है, यह plant की cell wall में मौझूद होती है, starch जो है, यह main source of carbohydrates है, for animals के लिए, जितने में animals हैं, अगर वो starch लेते हैं, तो यह उनके लिए main source है, carbohydrates का, cheap storage form in animals, glycogen जो है, वो storage form में रहता है, animals के अंदर, और cellulose क्या है, यह main constituent है, cell wall का, यह तीनों on hydrolysis yield करते हैं, glucose, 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 अचा, इसके अंदर, जो starch है, यह blue color देता है, iodine के साथ, glycogen red color देता है, इसके अलावा, जो cellulose है, यह कोई color नहीं देता, फिर यहां पर हमने amylose और amylopectin की बात किया है, amylose क्या होता है, यह unbranched होती है, soluble होती है, hot water के अंदर, और amylopectin जो है, यह branched है, insoluble होती है, चाहे आप old water रखें या cold water रखें, इसी भी water में amylopectin soluble नहीं होती है, उसके बाद है, lipids hydrophobic compound है, यह यह water repellent है, insoluble है water के अंदर, लेकिन soluble होता है, organic solvent like ether, alcohol and chloroform, lipids have soluble amount of energy, अचाहे, lipids के अंदर जो है, double amount of energy होती है, as compared to carbohydrates and proteins, मतलब अगर 1 gram आप lipid लेंगे, तो आपको double amount of carbohydrate लेंगे, तो फिर आपको उतनी amount energy मिलेगी, इतना आपके just 1 gram lipid से मिली है, इसके अंदर जो energy के amount होती है, वो double होती है, यह आपने याद रखने है, asyl glycerol क्या होते है, इसके अंदर glycerol और fatty acid जब combine होते है, तो asyl glycerol बन जाता है, ester क्या होता है, यह compound produced as a result of chemical reaction of an alcohol with an acid and a water molecule is released, ester जो है, यह compound होता है, जब chemical reaction होता है, alcohol और एक acid के साथ, फिर यह ester release होता है, इन animal fatty acids are straight chain, while in plants, they are ringed, animal के अंदर जो fatty acids होते है, वो straight chain में होंगे, फास्टो लिपिट क्या होता है, यह basic component है, हमारी cell membrane का, लिपिट्स are considered better source of energy than carbohydrate and protein, लिपिट्स को यह तसरूर किया जाता है, कि यह बहतरीन source है energy का as compared to carbohydrate and protein, animal fats are solid at room temperature, जो animal fat होती है, यह room temperature पे solid होती है, fats and lipids are lighter than water, याद रखेगा कि fats और lipids यह पानी से lighter होती है, having specific gravity 0.8, waxes are protective coating on fruits and leaves, waxes जो है यह protective coating होती है, fruits and leaves के उपर, phospholipids are phosphatidic acid, इसके इलावा जो है terpenoids, यह क्या है, यह actually simple repeating unit isopyrinite से बने वे होते हैं, जो कि waxes की example है, lipids की example है, उसके बाद protein की बात करें, तो protein सबसे ज़्यादा abundant organic compound है, जो कि पाया जोता है, cell के अंदर 50% of total dry weight cell का protein का होता है, example क्या है protein, कहां-कहां वोजूद है, enzymes सारे protein के बने वे होते हैं, hormones, hemoglobin, antibodies, clotting protein, mitotic apparatus, सब protein का बना होता है, 170 type of amino acids have been found in cells and tissue, हमारे cells and tissue के अंदर 170 type of amino acid मर्यूद है, 25 are constituent of protein, उनमें से जो 25 हैं, वो constituent हैं protein के, most of the protein made up of 20 type of amino acids, ज्यादा तर जो 20 type of amino acid है, उससे protein बने वी होती है, carbon and nitrogen link, जो होता है, इसे हम peptide bond कहते हैं, यहाँ पे dipeptide भी हो सकता है, यहाँ दो के दरमियान, tri, tetra and penta peptides form link बन सकते हैं, four level of organization है protein molecule के अंदर primary, secondary, tertiary, quaternary, primary के अंदर क्या होता है, number and sequence of amino acids, जो होता है, वो linear होता है, secondary में coiling होती है, tertiary में bending and folding, यहाँ एक तुसरे के पर bend और fold हुए होता है, quaternary में aggregation होती है, अच्छा primary के अंदर जो bond होता है, वो disulfide bond होता है, secondary के अंदर hydrogen bond होता है, tertiary के अंदर ionic भी होगा, hydrogen भी होगा, disulfide भी होगा, और quaternary के अंदर hydrophobic hydrogen होगा, यह दो bond होगे, primary insulin and hemoglobin में वजूद है, secondary alpha helix, tertiary single chain of hemoglobin, and quaternary hemoglobin molecules के अंदर नज़र आती है, उसके बाद हमें amino acid का जो सबसे पहले sequence था, उसने determine किया था, F-sanger है, insulin के अंदर उसने बताया, 51 amino acid है, alpha और beta chain की form में, और hemoglobin के अंदर 574 amino acid है, दो alpha chain है, दो beta chain है, secondary structure क्या होता है, alpha helix and beta plated sheets are its example, alpha helix के है, यह very uniform geometric structure है, जिसके अंदर 3.6 amino acids होते हैं, उसके हर ton में, helix के, और इसके लावा stable tertiary structure is that, in which hydrophobic जो होता है, and amino acid का वो अंदर होना चाहिए हो, hydrophilic outside होना चाहिए, तो यह stable tertiary structure होगा, cotonary structure chains are aggregated and held together by hydrophobic interaction, cotonary structure जो होता है, यह aggregate होगा होता है, hydrophobic interaction से, fibrous protein होती है, यह elastic होती है, insoluble होती है, non crystalline होती है, stable structure, secondary होता है, fibril shape होती है, protein की example है, silk fiber, actin, myosin, fibrin, keratin, globular protein, globular protein, spherical, tertiary, soluble, crystalline, inelastic and stable protein होती है, example है, enzyme, antibodies, hormones, hemoglobin, उसके बाद आ जाता है, nucleic acid and DNA and RNA, nucleic acid DNA and RNA, nucleic acid was first isolated by F-mesher from nuclei of pus cell, इसलिए इनका नाम nucleic acid है, यह nucleic acid जो होते हैं, सबसे पहले nuclei से isolate किये गए थे, और ST की नेचर होते हैं, तो इसलिए nucleic acid नाम है, DNA made up of four kind of nucleotides, adenosine, D, adenosine monophosphate, D, guanosine monophosphate, D, cytodine monophosphate, and D, thamidine monophosphate, nitrogenous base दोतरां के होती है, purines and pyramidines, purine, double ring, इसके अदे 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 गर्वनिन आ जाते हैं, pyramidine, single ring, cytosine, thymine, and uracil, इसकी एजम्पल है, इसकी ताइप सह, NAD is a dinucleotide and important coenzyme, 1951 के अदे, Arvind Chargaf provide data about the ratio of different bases present in a DNA molecule, hemophilis influenzae is the first microbe to have genome completely sequenced, three main type of RNA, messenger RNA, जो 3 to 4 percentage होता है वैसल के अदे, messages लेके जाता है from DNA से, transfer RNA 10 to 20%, transfer amino acids ribosomal RNA 80% होता है, formation of ribosomes, DNA and RNA के दर्मियान comparison देख लेते हैं, DNA double strand है, D-oxy ribose, इसके अदर nitrogenous base मौझूद है, इसके लावा AGCT, इसके अदर मौझूद हैं, bases और इसके अदर हर cell के अदर constant होती है, इसके amount DNA की और nuclei और mitochondria के में भी थोड़ा बहुत DNA पाया जाता है, जबके RNA ribonucleotide है, इसके अदर ribos हा जाते हैं, nucleotide A, adenosine, govanine, cytosine and uracil, single strand है, RNA कहां मौझूद होता है, nucleus nucleus, nucleolus में, ribosome में, cytosome में भी smaller amount में मौझूद होता है, help करता है protein synthesis के अदर, करेंगे.